क्या आप जानते हैं कि शरीर में अगर कैंसर हो जाए तो ये कितनी भयंकर बीमारी है। कैंसर से हर तरीके से सुरक्षित रखना अपने आप को हमारे लिए सबसे पहली हमारी स्वास्थ्य के प्रति जिम्मेदारी है। इसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने शरीर के हर हिस्से का ध्यान रखें। अक्सर लोग पेट का ध्यान रखते हैं, बाहरी त्वचा का ध्यान रखते हैं, लेकिन फेफड़ों का ध्यान रखना भूल जाते हैं। सन 2004 से लेकर के 2012 के बीच में इंग्लैंड में एक सर्वे किया गया लगभग पिचासी हज़ार कैंसर के मरीजों के ऊपर, जिसमें ये पाया गया कि जो प्रोस्टेट कैंसर के मरीज़ थे और साथ में जो स्तन कैंसर की मरीज़ थी महिलाएं, उनके जीने का जो रेशियो था वो लगभग पता चलने के सात साल के बाद तक का था। लेकिन फेफड़ों के कैंसर के जो मरीज़ हैं उनकी मृत्यु दर इससे कहीं ज़्यादा अधिक थी। फेफड़ों के जो कैंसर के मरीज़ थे उनमें से पाँच में से एक व्यक्ति की मौत लगभग हर महीने और तिहत्तर प्रतिशत लोगों की मृत्यु लगभग साल भर के अंदर हो गई थी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फेफड़ों को स्वस्थ रखना, उनकी सफाई करना कितना ज़रूरी है। नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम इसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि अगर आप अपने फेफड़ों को साफ नहीं करते हैं तो आपको क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, और अगर आप अपने फेफड़ों की सफाई करना चाहते हैं तो आज हम एक बहुत ही अच्छी रेमेडी आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। आजकल बड़ों से लेकर के बच्चों तक सब में सर्दी, खांसी, जुकाम, अस्थमा, साइनस, लंग्स से जुड़ी हुई कुछ ना कुछ बीमारी तो ज़रूर है। और जिन लोगों को नहीं है उन लोगों को अगर वो इसी तरीके से यानी कि प्रदूषण में रहते रहे तो हो सकता है कि आने वाले समय में ये समस्याएं होने लग जाएं। तो इसके लिए आपको बहुत ज़रूरी है कि आप अपने फेफड़ों का सही ढंग से ध्यान रखें। सबसे पहले समझते हैं कि हमारे फेफड़े क्या काम करते हैं। ये तो सभी जानते हैं कि हमारे फेफड़ों का काम है कि वो ऑक्सीजन को ऑब्जर्व करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड और इसके अलावा और भी जो गैसें हैं उन्हें बाहर निकालते हैं। ऑक्सीजन ज़्यादा मात्रा में शरीर के अंदर होती है तो इससे हमारा शरीर बेहतर तरीके से काम करता है, हमारा एनर्जी लेवल हाई रहता है और किसी भी काम को हम बड़े ही अच्छे तरीके से करते हैं। पिछले कुछ समय में इस बात को तो हमने बहुत अच्छे से जाना है कि फेफड़ों का सही होना, स्वस्थ होना कितना ज़रूरी है। हमारे शरीर में दो फेफड़े होते हैं और इन स्पंजी नुमा फेफड़ों में दस प्रतिशत जो होते हैं वो टिश्यूज़ होते हैं, बाकी जो जगह होती है वो हमारी जो ऑक्सीजन है उसको होल्ड करने के लिए होती है। फेफड़े हमारे सीने में पसलियों के ऊपरी हिस्से में होते हैं। हमारे फेफड़ों के चारों ओर एक पतली सी महीन सी झिल्ली होती है जिसे प्लूरा कहा जाता है। चेस्ट कैविटी से हमारे फेफड़ों को सुरक्षित रखती है। हमारे फेफड़ों के अंदर जो झिल्ली होती है इसमें जो फ्लूइड रहता है ये स्पंज करने में यानी कि बार-बार सिकुड़ने और फैलने की जो प्रक्रिया है उसको आसान बनाता रहता है और इसको ये जो झिल्ली है ये कवर करके रखती है, इसको सुरक्षित रखती है।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि सिर्फ और सिर्फ हमारे शरीर से ऑक्सीजन को लेना और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना ही फेफड़ों का काम नहीं होता है, ये हमारे शरीर में और भी काम करते हैं। हमारी नसों में बहता हुआ जो खून है, इसके छोटे-छोटे जो थक्के होते हैं या फिर इसमें जो गैस के बुलबुले होते हैं, इन्हें छानने का काम भी फेफड़े करते हैं। इसके अलावा हार्ट को सिक्योर करके रखते हैं, उसके पास एक सेफ्टी कवर बना करके रखते हैं, ये भी काम हमारे फेफड़े ही करते हैं। ये इम्यूनोग्लोबिन ए का रिसाव करते हैं और हमें रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन से भी बचाते हैं। हम समझते हैं कि फेफड़ों में समस्या क्यों उत्पन्न होती है। अगर आपको अस्थमा की समस्या है तो ऐसे में फेफड़े कमज़ोर होने लग जाते हैं। दमा की दिक्कत है, साइनस का प्रॉब्लम है या फिर आपके शरीर में ऑक्सीजन लेवल कम है तो ऐसे में भी आपके शरीर में आपके फेफड़ों को काफ़ी नुकसान होता है। अगर आपको धूम्रपान या अल्कोहल की आदत है तो इससे भी आपके फेफड़ों को काफ़ी नुकसान होता है। इसके अलावा अगर आप जो है बहुत लंबे समय से किसी ऐसे घर में रह रहे हैं जहां पर आपको ऑक्सीजन कम मिलती है, यानी कि कोई बंद घर है और आप ना तो मॉर्निंग वॉक पर जाते हैं ना खुले में कहीं पर जा कर के सांस लेने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे में कई बार फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है कि जो हमारा घर है बंद है उसके आसपास ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है। बहुत ज़रूरी है कि अगर आपका घर ऐसी किसी जगह पर है जहां पर आपको बंद किसी अपार्टमेंट में रहना पड़ता है तो कोशिश करें कि हफ्ते में दो से तीन दिन किसी पार्क में जा कर के आप खुले में गहराई से सांस लें, खूब गहरी सांस लें और छोड़ें। इससे आपके फेफड़ों को बेहतर तरीके से काम करने में मदद मिलती है। और रोज़ाना कोई एक ऐसी एक्सरसाइज ज़रूर करें जिससे जो है आपके फेफड़ों को और ज़्यादा ऑक्सीजन लेने और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालने में मदद मिले। जैसे कि गुब्बारा फुलाना एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, साइकिल चलाना एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, रस्सी कूदना एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। इस तरह की चीज़ों को आप ज़रूर इंक्लूड करें, इससे आपको आपके फेफड़ों को मजबूत बनाने में काफ़ी मदद मिलती है। कारणों में और कुछ समझते हैं, जैसे कि अगर आपको बहुत लंबे समय से बलगम वाली खांसी की समस्या है तो ऐसे में भी आपके फेफड़े कमज़ोर होने लग जाते हैं, उनमें इन्फेक्शन बढ़ने लग जाता है। तो इसलिए अगर आपको बहुत लंबे समय से खांसी की समस्या है तो उसे आप ज़रूर डॉक्टर को दिखाएं, उसका पूरा ट्रीटमेंट लें, क्योंकि ये लंबे समय तक रहने से भी आपके फेफड़ों को कमज़ोर करती है। इसके अलावा अगर बहुत लंबे समय से आपको बार-बार छींकें आने की दिक्कत है, किसी तरह की कोई एलर्जी है जो कि आपको हर आठवें दिन, दसवें दिन या पंद्रहवें दिन के बाद हो जाती है, तो ऐसी किसी एलर्जी को भी आप डॉक्टर से ज़रूर ट्रीट कराएं, क्योंकि ये एलर्जी कई बार आपके फेफड़ों में इन्फेक्शन का कारण बन जाती है। आपको बताते हैं कि आप अपने फेफड़ों को किस तरीके से क्लीन कर सकते हैं और अपने फेफड़ों की सफाई कर सकते हैं। क्लींजिंग करने के लिए आपको यहाँ पर कुछ चीज़ों की ज़रूरत होगी। सबसे पहली चीज़ है आपको दो नींबू चाहिए। इसके अलावा आपको एक चम्मच मेथी दाना चाहिए। इसके अलावा आपको थोड़ी सी लाल मिर्च के जो दाने होते हैं वो चाहिए यहाँ पर। और इसके अलावा Extra Virgin Olive Oil चाहिए, वो भी कोल्ड प्रेस वाला, कांच की बोतल वाला। एक टेबल स्पून आपको यहाँ पर शहद चाहिए और दो से तीन कलियाँ लहसुन की यहाँ पर आपने इस्तेमाल करनी है।
चलिए अब आपको बताते हैं कि आपको ये प्रोसेस कैसे स्टार्ट करना है। सबसे पहले आपने क्या करना है, सुबह उठने के साथ ही 250 एम एल आपने पानी लेना है और इसके अंदर आपने जो दो नींबू लिए हैं उन्हें आपने निचोड़ लेना है। दोनों नींबू को एक साथ ही निचोड़ना है, इस बात का ध्यान रखें और पानी हल्का सा गुनगुना लेना है। उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने जो मिर्च ली है, मिर्च के दाने लिए हैं, उन्हें हल्का सा कूट या छेद लें और उन्हें एक गिलास पानी के साथ मिक्स कर लें। मान लीजिए आपने तीन से चार मिर्ची के, लाल मिर्ची के दाने लिए हैं, उन्हें हल्का सा छेद कर एक गिलास पानी के साथ मिक्स कर लें। उस पानी का थोड़ा सा छींटा डाल करके इस नींबू वाले पानी में ये आपने सुबह लेना है। अगर आप चाहें तो एक चम्मच ये जो मिर्ची वाला पानी है उसे भी आप उसमें मिला सकते हैं या छींटा भी मार सकते हैं। सिंपली आपने इतना करना है सुबह सबसे पहले उठने के बाद में। इसके लगभग 10 मिनट के बाद में आपने रात को ही एक काम करके रखना है, यानी कि एक गिलास पानी के अंदर एक चम्मच मेथी दानों को आपने भिगो कर रखना है। सुबह सबसे पहले ये नींबू वाला मिर्ची का छींटा मार करके पानी पीना है। इसके बाद आपने जो है जो मेथी वाला पानी रात को भिगो कर रखा था वो पानी पीना है लगभग 10 से 15 मिनट के बाद, और जो मेथी है उसे भी आपने चबाकर खा लेना है। इससे लगभग 15 मिनट के बाद में आपने दो कलियां लहसुन की लेनी है, उन्हें हल्का सा कूट छेद लेना है और उसमें थोड़ा शहद मिला करके उसे अपने चाट लेना है। ये आपको सुबह के समय में करना है उठने के साथ ही। इसके बाद चलते हैं अब हम आगे की प्रोसेस की तरफ। ये सब करने के लगभग एक घंटे के बाद आपने भाप लेनी है। भाप लेने के लिए एक लीटर पानी को एक पतीले में गर्म करें और उसके अंदर आप चाहें तो नीलगिरी के ऑयल की चार पांच बूंदें या फिर आप चाहें तो इसके अंदर पुदीना यानी कि मिंट ऑयल जो आता है उसकी चार पांच बूंदें आप डाल लें। और आपको पता ही है किस तरीके से भाप लेनी है। कोई तौलिया अपने सर के ऊपर से डाल करके इस स्टीम को जितनी गहराई तक ले सकते हैं उतनी गहराई तक लें। नाक से सांस लेनी है, मुंह से बाहर निकालनी है इस पूरे प्रोसेस के अंदर। और कम से कम आपने जो है इसको 10 से 5 मिनट ज़रूर करना है जब तक पानी के अंदर से भाप आती रहती है। इस दौरान अपनी आंखों पर आप या तो चश्मा लगा लें या कोई भी ठंडी पट्टी आप अपनी आंखों पर बांध लें, क्योंकि कई बार भाप लेने की वजह से आंखों में दिक्कत या रेडनेस आ जाती है। इसके बाद जो तीसरा स्टेप है उसमें आपने क्या करना है, ये भाप लेने के लगभग एक घंटे के बाद आपने जो है गाजर लेनी है तीन, इनका रस निकाल लेना है, यानी कि इनको मिक्सी के जार में डालकर थोड़ा पानी डालकर इसका जूस निकाल करके तैयार कर लेना है। अब आप Extra Virgin Olive Oil लिया है या फिर आप शुद्ध कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं। इस गाजर के जूस के अंदर आपने एक चम्मच वो ऐड कर लेना है और उसको पी लेना है आपने। ये पूरा प्रोसेस आपका शुरू से शुरू हुआ है, सुबह उठने से लेकर के ये ब्रेकफास्ट तक पहुंच गया है। तो यानी कि भाप लेने के बाद आपने गाजर का जूस लेना है Olive Oil के साथ में, या फिर आप कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल भी एक चम्मच इसमें कर सकते हैं। इसके बाद जो चौथा स्टेप है वो लगभग दो घंटे के बाद ब्रेकफास्ट करने के बाद आपने करना है और ये पूरा प्रोसेस आप जो है छुट्टी के दिन आराम से कर सकते हैं। तो जो चौथा स्टेप है उसके लिए अपने हाथों को इस तरीके से रखना है, जैसे सामने I think आप देख पा रहे होंगे, इस तरीके से रखना है, एकदम सीधा करके, एकदम सीधे खड़े हो जाना है और हाथों को कुछ इस तरीके से अपने रख लेना है।
और गहराई से आपने सांस भरनी है। पहले नाक से लेंगे, मुंह से छोड़ेंगे, फिर मुंह से लेंगे, नाक से छोड़ेंगे। इस प्रोसेस को लगभग लगभग आप जो है कम से कम 10 मिनट के लिए ज़रूर कीजिएगा। कई बार फेफड़ों में थोड़ी हवा रह जाती है तो जिसकी वजह से आपको थोड़ी सी तकलीफ हो सकती है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा आराम अगर बीच में लेना चाह रहे हैं तो ले सकते हैं, लेकिन जितना कर सकते हैं इजीली उतना इस एक्सरसाइज को करने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। इस एक्सरसाइज के लगभग आधे घंटे के बाद आपने एक मैजिक टी बना करके पीनी है। इस मैजिक टी में आप थोड़ा सा यानी कि आधा इंच अदरक का टुकड़ा का इस्तेमाल करेंगे, थोड़ा सा टुकड़ा आप दालचीनी का लेंगे, थोड़ी यहाँ पर अगर अजवाइन की ताज़ी पत्तियाँ हैं तो वो ले सकते हैं, नहीं तो आधा चम्मच आप अजवाइन का इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप लेंगे थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ, ताज़ी मिल जाती है तो ठीक, नहीं तो आप जो नॉर्मल सूखी हुई मिलती हैं आप थोड़ी सी पंखुड़ियाँ, दो तीन पंखुड़ियाँ वो ले सकते हैं। थोड़ी सी आपने सौंठ जो इस्तेमाल करनी है, सूखी सौंठ जो सूखा पाउडर होता है अदरक का, एक चौथाई चम्मच वो इस्तेमाल करना है। इसके अलावा तुलसी की सूखी पत्तियां या ताज़ी पत्तियां आपने इसके अंदर डालनी है, थोड़ी सी पुदीने की पत्तियां भी आपने इसके अंदर डालनी है। इन सारी चीज़ों को आपने एक लीटर पानी के साथ पका लेना है। 10 मिनट के लिए उबालें, उसके बाद गैस को बंद कर दें। इसे छान करके पूरे दिन में, यानी कि अब जब आपने एक्सरसाइज की है तब आपने थोड़ा सा लेना है 20 से 30 एम एल की मात्रा में, उसके बाद दोबारा शाम को भी इसको यूज़ करना है, तो इसको एक साइड रख दीजिएगा। अब जब लंच टाइम आपका आता है तो आपने वो नींबू वाला पानी पीना है, वही लाल मिर्ची का छींटा मार करके। इसके लगभग आधे घंटे के बाद फिर से आपने गाजर का जूस लेना है, 3 से 4 गाजर लेनी है, उसमें एक चम्मच कोकोनट ऑयल या Olive Oil आपने डाल करके उसको ले लेना है। इसके लगभग आधे घंटे के बाद फिर से आप वही एक्सरसाइज करेंगे जो हमने आपको पहले बताई है। इसके बाद जब आपका डिनर टाइम आता है, पूरे दिन के अंदर ये डिनर का टाइम आपको बता रहे हैं, यानी कि ये सेम प्रोसेस ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में आपने रिपीट करना है। नींबू वाला पानी, जो मिर्ची वाले पानी का छींटा मार करके आपने लेना है। इसके बाद आपने जो भी आपने डिनर बनाया है वो बहुत ही लाइट और एकदम हल्का होना चाहिए, कम मसालों वाला, तो पहले वो आप डिनर ले लीजिएगा। उसके बाद आपने लगभग 15 से 20 मिनट के बाद गाजर का जूस फिर से Olive Oil के साथ में लेना है। इसके बाद आपने जो है थोड़ा वॉक करनी है लगभग 20 से 25 मिनट तक। उसके बाद आपने डिनर टी, जो मैजिक टी हमने बताई थी दोपहर में आपको बनाने के लिए, उसी मैजिक टी की बचे हुए हिस्से को आप यहाँ पर लगभग 20 से 30 एम एल की मात्रा में इस्तेमाल करेंगे। और उसके बाद रात को सोने से पहले आप भाप ज़रूर लीजिएगा, फिर से दोबारा ऑयल डाल करके लीजिएगा। ये आपका lungscleaning का पूरा प्रोसेस एक दिन में ख़त्म हो जाता है। इसे आप हर 3 महीने में दोबारा दोहरा सकते हैं। ये आपको बहुत फ़ायदा देता है, फेफड़ों में जमा जितनी भी गंदगी है उसको क्लीन करने में आपको बहुत मदद करता है।
और अगर आप इसे तीन महीने या छः महीने में दोबारा रिपीट कर लेते हैं तो आपके फेफड़े बहुत स्वस्थ बने रहते हैं, उनमें कोई कफ या गंदगी जमा नहीं होती है। ये प्रोसेस आपको सुनने में थोड़ा हार्ड ज़रूर लगेगा, लेकिन जब एक बार आप कर लेंगे और रिलीफ महसूस करेंगे तो आपको बेहद पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, काम का लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और सभी के साथ शेयर कीजिएगा। लेकिन हाँ, अगर आपके इस रेमेडी से जुड़े, इस पूरे प्रोसेस से जुड़े हुए कोई भी सवाल हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो सभी के साथ शेयर करें। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.